नमस्कार दोस्तों, welcome to your own channel Learn to Earn by AKR. So friend, starting the video, छोटा सा disclaimer, no buy no sell recommendation given in this channel. For such kind of advices please contact your investment advisor. This video is only for education purpose. Okay, so चलिए स्टार्ट करते हैं about a very good company Tata Investment Corporation Limited. सबको पता है अबाउट टाटा, सो फिर भी चलिए हम लोग ये कंपनी जो है TATA INVESTMENT कॉर्पोरेशन लिमिटेड करती क्या है उसको पहले हम डिस्कस करेंगे। कंपनी का थोड़ा फंडामेंटल जानने की कोशिश करेंगे, कंपनी का टेक्निकल क्या है, उसका शेयर प्राइस का टारगेट क्या हो सकता है, स्टॉप लॉस क्या हो सकता है, रेजिस्टेंस क्या, सबको डिस्कस करेंगे वन बाय वन। कंपनी का रिपोर्ट, फाइनेंशियल रिपोर्ट कैसा है, ठीक है, कंपनी ने कितना dividend dividend अनाउंस किया है और उसका एक्स डेट क्या है, हम लोग सब डिस्कस करेंगे वन बाय वन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं about Tata Investment Corporation Limited. So friends, Tata Investment Corporation Limited जो है एक एनबीसी एनबीएफसी है, non banking financial services company है, ठीक है, एनबीएफसी है, जो कि क्या काम करती है, engaged in the business of investment in the listed and unlisted equity shares, debt instrument and mutual funds etcetera, ठीक है। सो ये एक एनबीएफसी है, ठीक है। इसका मार्केट कैप जो है 11,345 का है। करंट सीएमपी जो चल रहा है अभी 2242, कंपनी ने हाई बनाया था अट्ठाईस सौ छियासी, two thousand eight eighty six और लो है one thousand two hundred sixteen, बारह सौ सोलह, ठीक है। ये fifty two week high and low है। स्टॉक पी है forty five point one, book value है थ्री एट सिक्स एट, तो बुक वैल्यू से काफी नीचे ट्रेड कर रही है, आप देख सकते हैं बुक वैल्यू से काफी नीचे है, ठीक है। ये एक अच्छी चीज है। Dividend yield two point one four percent, R O C E two one point four two percent, R O E one point two eight percent और फेस वैल्यू कंपनी का है टेन। ओके, सो अगर कंपनी का पॉजिटिव साइड चेक करें तो कंपनी डेट फ्री है, अपने स्टॉक जो प्राइस है उसे लगभग zero point five eight times नीचे ट्रेड कर रही है, ठीक है, ये पॉजिटिव है। कंपनी डिविडेंड अच्छा मेंटेन कर रही है, लगभग हंड्रेड एंड टू परसेंट का डिविडेंड, हेल्दी डिविडेंड है। ओके, नेगेटिव क्या है कंपनी का, tax rate seems to be low, seems to be low. Company has a low return on equity of one point three zero percent over last three years, ठीक है। सो ये नेगेटिव है कंपनी का। अब इसका क्वार्टरली रिजल्ट को जरा चेक करते हैं। क्वार्टरली क्वार्टरली रिजल्ट अच्छा रहेगा, पहले हम लोग इसका फाइनेंशियल रिपोर्ट जो पूरे एक साल का है उसको चेक करते हैं, ठीक है। तो कंपनी का फाइनेंशियल रिपोर्ट का अगर हम लोग पूरा चेक करेंगे तो कंपेयर करते हैं, अगर हम लोग ये 2022 का है और ये जो पार्ट है आपका 2023 का है। कंपनी का आप सेल्स देखिए दो सौ चौवन से 277 हुआ, काफी अच्छा इंप्रूव किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट कंपनी का देख सकते हैं 229 का था, 245 हुआ, तो कंपनी प्रॉफिटेबल है अभी तक, ठीक है। उसके बाद अगर प्रॉफिट बिफोर टैक्स कंपनी का चेक करेंगे तो 246 है और अभी है 272, तो कंपनी अभी भी प्रॉफिट है। आप और रीजन बिहाइंड क्या है प्रॉफिट, क्योंकि उन्होंने थोड़ा अदर इनकम में लास्ट ईयर 18 ऐड किया था, अभी ये थर्टी, लास्ट ईयर 18 ऐड किया था, अभी 36 ऐड किया है, तो इस कारण से भी प्रॉफिट थोड़ा ज्यादा बढ़ गया in comparison to the last year. Okay, लेकिन फिर भी कंपनी प्रॉफिट में है। नेट प्रॉफिट कंपनी का क्या है, 214 है मार्च 2022 में, अभी दो सौ बावन, टू फिफ्टी टू। तो कंपनी नेट प्रॉफिट के मामले में भी प्रॉफिट है, उनको अच्छा खासा प्रॉफिट दिख रहा है। ईपीएस कंपनी का इंप्रूव हुआ है फ्रॉम 42.34 लास्ट ईयर था, अभी है 49.78, तो कंपनी का ईपीएस भी इंप्रूव किया है। तो ये था आपका about the yearly year on year comparison, एक साल में कंपनी कैसी थी, तो अभी तक तो सब कुछ बढ़िया दिख रहा है। चलिए अब हम लोग इसको चेक कर लेते हैं रिगार्डिंग द क्वार्टर क्वार्टर कैसा है, ठीक है, क्वार्टर क्वार्टर कैसा रिजल्ट है उसको भी चेक कर लेते हैं। तो क्वार्टर क्वार्टर मतलब 2022, ये जो आप देख रहे हैं 2022 है, ठीक है, और अभी जो है ये 2023। तो अगर दोनों को कंपेयर करेंगे तो लास्ट ईयर कंपनी का सेल्स 52 करोड़ का था, अभी कितना है ये 31 करोड़ का है, तो जो कि काफी कम है। 51 करोड़ 31 काफी नीचा है, काफी डिक्रीज किया है लास्ट ईयर से कंपेयर करें तो। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट कंपनी का 29 का था, अभी 22 है, तो सेल्स भी डिक्रीज किया है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी डिक्रीज किया है ईयर ऑन ईयर, ठीक है। अगर हम लोग इसका चेक करते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स, देखिए काफी खराब है, डिक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट कंपनी का क्या है, नेट प्रॉफिट ऑलमोस्ट सेम है, ऑलमोस्ट सेम है। तो रीजन बिहाइंड क्या है, अभी रिजल्ट तो उतना बढ़िया नहीं है अगर last year same quarter March 2022 से कंपेयर करें तो। चलिए अभी इसको दिसंबर से कंपेयर करते हैं कैसा है, दिसंबर को भी जरा चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो दिसंबर क्या बता रहा है, तो दिसंबर ये है आपका, दिसंबर 2022 ये है लास्ट क्वार्टर, उससे अगर कंपेयर करेंगे तो सेल्स फिर से डिप हो गया, खराब हुआ है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट लास्ट क्वार्टर में 32 का था, अभी 22 का, तो और भी रिजल्ट खराब हो गया है। अगर आपका इसका नेट प्रॉफिट डायरेक्टली चेक करते हैं तो रिजल्ट काफी कहते हैं, quarter on quarter result is not good, result is not good quarter on quarter. तो और अगर आप बोलिएगा ईयर ऑन ईयर कैसा है, year on year result is good, ठीक है, year on year result is good. तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिजल्ट खराब है इसलिए हो सकता है अभी डाउनफॉल भी आया था कंपनी का प्राइस में, लेकिन कंपनी ने बहुत अच्छा डिविडेंड डिक्लेयर किया है, तो अभी हो सकता है कुछ अच्छा मोमेंट आ जाए, ठीक है, अच्छा मोमेंट आ जाए। तो टेक्निकल एस्पेक्ट में अगर उसको चेक करते हैं तो टेक्निकल, हाँ उससे पहले हम लोग चलिए शेयर होल्डिंग pattern को जरा फाइनली चेक कर लेते हैं, शेयर होल्डिंग pattern में क्या बता रहा है, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट चीज है, ये जाना बहुत जरूरी है। तो अगर शेयर होल्डिंग pattern में चेक करते हैं, देखिए प्रमोटर का होल्डिंग कॉन्स्टेंटली मेंटेन्ड है, कोई डरने की बात नहीं है। इसमें एफ आई आई का स्टेक भी 1 से 1.02 हुआ है, कुछ भी ऐसा इंपॉर्टेंट चेंजेस नहीं है। डी आई ने भी कांस्टेंट मेंटेन किया है, गवर्नमेंट का 0.49 है और पब्लिक भी अपना 2.469 से 2.6, शेयर होल्डिंग pattern में ऐसा कुछ भी चेंजेस नहीं है, ठीक है। अगर इसका हम लोग चेक करते हैं कैसा है आपका chart pattern कैसा है, तो chart pattern अभी उतना बढ़िया pattern तो नहीं दिख रहा है क्योंकि अभी ब्रेकआउट नहीं लिया है, लेकिन अगर pattern जो बन रहा है दैट इज वेरी गुड। आप pattern को अगर क्लोजली वॉच कीजिएगा तो देखिएगा ये आपका एक शोल्डर है, ठीक है, इस तरीके से गया, ये आपका हेड बन रहा है, ठीक है, और फिर देखिए दूसरा एक शोल्डर बन रहा है, और ये जब ब्रेकआउट लेगा ना तो ये ब्रेकआउट लेवल जो इसके लिए है, पहला नेकलाइन जो है टू टू सेवन फाइव, बाईस सौ पचहत्तर का नेकलाइन है।
बाईस सौ पचहत्तर नेकलाइन टूटेगा तो थोड़ा सा हर्डल इसको मिलने वाला है 2360 का, 2360 में दूसरा हर्डल रेसिस्टेंस मिलेगा, उसके बाद सीधे 2508 मिलता है इसको, ठीक है। तो अगर आपको करना क्या है, चूंकि ये कौन सा pattern बन रहा है, I hope आपको समझ में आ गया होगा, it's inverse head and shoulder pattern that too in a short term, daily chart में ये बना हुआ है। तो और एक बढ़िया चीज और क्या है, आप देख सकते हैं moving average जो यहाँ पर है, जहां मैं राउंड कर रहा हूँ उसको देखिएगा, moving average भी यहाँ पर पॉजिटिव साइड में है, मतलब ये ट्रेंड जो रहता है ये बता रहा है कि पॉजिटिव साइड में है, नेगेटिव नहीं है, नेगेटिव नहीं है। बस एक ही चीज का दिक्कत है कि वो रेसिस्टेंस के पास है, यहाँ पर कुछ भी पॉसिबिलिटीज हो सकता है, यहाँ पर इसको कुछ भी दिक्कत आ सकती है, यहाँ से ही डाउनफॉल हो सकता है, लेकिन चूंकि डिविडेंड का न्यूज है तो हो सकता है ब्रेकआउट ये ले ले, ठीक है, ब्रेकआउट ले ले। तो आदमी को क्या, आपको क्या करना है, आप अपने इन्वेस्टमेंट एडवाइजर से जरूर संपर्क कीजिए कि यहाँ पर क्या करना चाहिए। मैंने आपको बता दिया कि अगर ये ब्रेकआउट लेता है, ब्रेकआउट लेगा टू टू एट जीरो, बाईस सौ अस्सी इसका ब्रेकआउट लेवल है, इसको रेसिस्टेंस पहला मिलेगा टू थ्री डबल सिक्स, तेईस सौ, टू थ्री डबल सिक्स मतलब हो गया तेईस सौ छियासठ, ठीक है, वहां तक जाने की ताकत रखता है। और ये जब टूटेगा तो फिर ये पच्चीस सौ पांच उसका दूसरा टारगेट आता है, ठीक है, तीसरा टारगेट, तीसरा टारगेट आ जाएगा, ठीक है, जो कि डेली चार्ट में दिख रहा है। अभी इसको हम लोग वीकली टाइम फ्रेम में चेक करेंगे तो वीकली क्या बता रहा है, तो वीकली चेक कर, चेक करते हो तो बहुत ही सुंदर। अभी यहाँ पर देखिए ट्रेंड, ट्रेंड की यहाँ बात हो रही थी, ट्रेंड देखिए यहाँ पर ट्रेंड चेंज हो रहा है, ट्रेंड चेंज हो रहा है, देख सकते हैं आप, ठीक है, ट्रेंड चेंज हो रहा है, है ना। मैं थोड़ा डिफरेंट कलर यूज करता हूँ आपको दिखाने के लिए, तो ट्रेंड चेंज यहाँ पर हो रहा है। तो फिर से बोलूंगा यहाँ पर एक रेसिस्टेंस है। और एक अच्छा चीज जो पॉजिटिव चीज मैंने क्या देखा है, यहाँ पर देख सकते हैं एक, एक क्रॉसओवर जो रहता है ना, मैं फिर से थोड़ा उसको जूम करता हूँ आपको दिखाने के लिए। यहाँ क्रॉसओवर देखिए, moving average का क्रॉसओवर यहाँ पर बन रहा है, प्लस सुपर ट्रेंड का एरो भी देख सकते हैं यहाँ पर बना हुआ है। तो सुपर ट्रेंड भी बोल रहा है कि मैं bullish मोड में जा रहा हूँ और moving average भी बोल रहा है कि मैं अभी bullish हो रहा हूँ, ठीक है। तो एक अच्छा चीज दिख रहा है चार्ट में, वीकली चार्ट में भी, डेली चार्ट में भी, मंथली को भी जरा चेक कर लेते हैं, मंथली क्या बोल रहा है, ठीक है। तो मंथली में कोई ऐसा गिरावट अभी नहीं है, बहुत अच्छा चार्ट है, बहुत अच्छा pattern है, कोई दिक्कत नहीं मंथली में। तो तीनों टाइम फ्रेम में इट्स पॉजिटिव, अच्छा chart pattern है। रिजल्ट क्वार्टर ऑन क्वार्टर थोड़ा खराब रिजल्ट है, थोड़ा क्या रिजल्ट खराब है, और year on year result is very good. So result के मामले में थोड़ा मिक्स, chart pattern के मामले में बहुत ही तगड़ा है। बस एक ही चीज का ख्याल रखना है कि डेली चार्ट में ये रेसिस्टेंस के पास ही खड़ा है, बस इस चीज को ध्यान देना, ब्रेकआउट पे ही काम करने का सोचना है, एंड that to paper के लिए कीजिए, ठीक है, पेपर ट्रेड कीजिए।
और अपने इन्वेस्टमेंट एडवाइजर जरूर संपर्क कीजिए इसके लिए, ठीक है। अभी हम लोग चलते हैं रिगार्डिंग द न्यूज पार्ट, जो न्यूज अभी फ्लोट कर रहा है, दैट इज कंपनी ने अभी डिविडेंड जो अनाउंस किया है, कैश डिविडेंड जो अनाउंस किया है, दैट इज 48 रुपीज का, 48 रुपए का कैश डिविडेंड है और कंपनी का ex dividend डेट है जून 12 2023, जून 12 2023, ठीक है। फिर से बोलूंगा आपको ex dividend मतलब 12 तारीख 12 जून तक आपको ये 12 जून को ये 48 रुपए आपका शेयर का प्राइस में गिरावट आएगी और आपको ये अगर डिविडेंड लेना है तो आपको तब तक इस शेयर को अपने डीमैट अकाउंट में रिकॉर्ड डेट तक रखना पड़ेगा, ठीक है। And that too investment should, जो dividend should not be the criteria for investment, ठीक है। uh, आप टेक्निकल और फंडामेंटल के अनुसार अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, दैट टू अपने इन्वेस्टमेंट एडवाइजर से संपर्क कीजिएगा। सो डिविडेंड को लेकर जो उन्होंने अभी Announcement किया है, जून थर्ड को ये Announcement हुआ था, uh, मैं उसको बस रीड करता हूँ, सिमिलर ही न्यूज है। एंड वो उन्होंने क्या कहा uh, कि the company will remain close, जो हाईलाइटेड है, closed from Tuesday thirteen June 2023 to Tuesday twentieth June 2023, both inclusive, for the purpose of 86 AGM and payment of dividend of rupees 448, जो कि 480% आ रहा है पर ordinary share of rupees 10 each of the company. The dividend if declared by the members will be paid on और आफ्टर थर्सडे 29 जून 2023। तो डिटेल प्रोसेस आप रीड कर सकते हैं कंपनी का वेबसाइट में, ठीक है। सो आई होप आपको पूरा क्लैरिटी मिल गया होगा रिगार्डिंग द द कंपनी, जो मैंने ब्रीफली समझाया about the technical part, about the fundamental part, company कितना डिविडेंड दे रही है, कंपनी का टारगेट प्राइस क्या हो सकता है, रेसिस्टेंस क्या है, सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, it's a request, please like कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। Alok Rai signing off, thank you.